आपसे ये पूछना चाहेंगे आपने फ्रांसीसी में इसका अनुवाद किया है तो मंटो को ही क्यों चुना है सर आपने?
मंटो को आ, पहले यह है कि मैं जदीद उर्दू शायरी और अदब को मैं पढ़ाया करता था काफ़ी सालों से। फिर यह है कि पाकिस्तान हिंदुस्तान जाकर तो मंटो का चर्चा ज़रूर था। एक दिन भी ऐसा आया कि किसी पब्लिशर ने मुझसे पूछा है कि आप मंटो का तर्जमा करेंगे? मैंने कहा हाँ बखुशी। वो काफ़ी मुश्किल से ये हुआ कि इसलिए कि पब्लिशर के जहन में अंग्रेज़ी तर्जमा का था, हुँ?
जी जी।
जो कि खालिद हसन का तर्जमा था, वो मेरे नज़दीक में कुछ नाइंसाफ़ी, उसमें कुछ नाइंसाफ़ी थी।
अच्छा।
मैं इसे कैसे शाया करूं? तो मैंने कहा कि देखो मैं तो बेबस हूँ, मैं तराजिम तो ज़रूर हूँ, लेकिन उर्दू अदब का पहलू मैं भी देखना चाहता हूँ, तनकीदी पहलू भी देना चाह रहा हूँ।
जी।
ये मेरे अंदर ये चाहत थी ना।
सर जैसे मंटो की बात करें, बहुत बड़े उर्दू के लेखक और बहुत सारे उनके बारे में तो क्या बात बताया जाए, तो आज के हाँ मुसन्निफ़ भी रह चुके, तो आज के दौर में आप किस राइटर को सोचते कि वो उनके इर्द गिर्द भी मतलब उनकी तरह लिखता हो या उनके उनको टच भी करता हो, ऐसा कोई है आपके जहन में कि जिसे पढ़ के लगता है कि हाँ कहीं ना कहीं छवि मंटो की आ रही है इनमें?
उर्दू के मुसन्निफ़, हाँ इस्मत चुग़ताई शायद। अच्छा, इंतज़ार हुसैन साहब के तसन्निफ़ीन में उसके बारे में मैं कुछ नहीं बताना चाहता हूँ, ये यहाँ ख़ुद मौजूद हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि उन्हें मंटो मंटो की गहरी वाक़फ़ियत है। वो तनकीदी मज़ामीन हैं उर्दू अदब के बारे में, ख़ास तौर से मैंने सिनेमा के बारे में और मंटो की तख़लीक़ात के बारे में, यानी उन दोनों में एक गहरी गहरा ताल्लुक़ है। और मेरी समझ में ये ताल्लुक़, ये मैदान अभी पूरा उसका, यानी उसके तहक़ीक़ात के बारे में अभी पूरा काम नहीं हुआ। अभी तक पता ना चला कि मंटो के तहक़ीक़ात कितने हैं जो आ, सिनेमा की आ, सिनेमा स्क्रिप्ट के बुनियाद बने।
अच्छा। यही पूछूंगी कि हमारे हिंदुस्तान मुल्क में आके आपको कैसा लगा? मतलब
मैं तो हिंदुस्तान में आता जाता आता जाता हूँ और बहुत ही अच्छा महसूस होता। मैं क्या कहूँ कि ऐसा मुल्क में है जहाँ के आज तक मैं तो उर्दू अखबार पढ़ सकता हूँ, है ना, आपकी उर्दू टीवी भी सुन सकता, बड़ी खुशी होती।
जी। अच्छा। जी।
फिर यहाँ काफ़ी आज़ादी होती है,
जी।
ये जो ये महसूस होता है ना।
ओके जी।
हमारे यहाँ गैर जानिबदारी और हमारे यहाँ फ्रांस में
जी।
मजहबी बातें यानी उनसे इस्तिफ़ादा करना वो जाए नाजायज़ है, है ना।
जी। ओके जी।
और आपके यहाँ भी आ, किसी हद तक आपके आइन में ये भी है कि सरकार तो मज़हब की तरफदारी नहीं करती, है ना।
हाँ डेमोक्रेटिक।
जी जी, ये तो बहुत अहम बात है।
जी तो सर आपने हमें टाइम दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
हाँ, मैं एक आखिरी बात भी कहना चाहता हूँ कि मैं हमेशा से हिंदुस्तानी से सिनेमा का आशिक हूँ।
जी। ओके जी, तो सर आशिक है आप हिंदुस्तान सिनेमा के, तो मैं एक सवाल और पूछना चाहूँगी कि आपका फेवरेट किसी फिल्म से कैरेक्टर या कोई एक्टर हो जिसकी आपकी फिल्में आपको बहुत अच्छी लगती हो सर?
बल्कि डायरेक्टर है गुलजार।
ओके, उनकी तो क्या बात है सर, उनका तो कोई मुकाबला ही नहीं है। और आपने हमें वक्त दिया इसलिए munsif tv की तरफ से मैं आपको शुक्रिया अदा करती हूँ सर।
बहुत बहुत शुक्रिया।